हेलो दोस्तों, जय हिंद। आपके अपने YouTube channel Ajay G S classes में आपका स्वागत है। कल की क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था कि वर्ड क्या होता है, sentence क्या होता है, क्लाज क्या होता है और फ्रेज क्या होता है। कल की क्लास हम लोग यहीं तक पढ़े थे। जो ये पिछला लेक्चर वीडियो हुआ है, पिछले लेक्चर वाले क्लास में हम लोगों ने कल वर्ड के बारे में, sentence के बारे में, क्लाज के बारे में और फ्रेज के बारे में डिस्कशन किए थे। जो ये आज का ये सेशन लेके आए हैं वह भी यूपी पीईटी और S S C C G L ten plus two stenographer या विभिन्न प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं में वनडे एग्जाम में इंग्लिश में जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसका एक भाग है जो हम कहते हैं काइंड्स ऑफ sentence या sentence के प्रकार। कहा जाता है रख हौसला, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा, थक कर न बैठ ये मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा, और मिलने का मज़ा भी आएगा। आइए आज के सेशन में स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले काइंड्स ऑफ sentence के बारे में। काइंड्स ऑफ sentence पूछा जाए तो वाक्य कितने प्रकार के होते हैं या वाक्य के कितने प्रकार होते हैं, तो इंग्लिश ग्रामर में वाक्य जो sentence बताया गया है वह sentence चार प्रकार के होते हैं। एक पिता के चार पुत्र होते हैं। पहले का नाम है assertive sentence या declaratory sentence या declarative sentence. सेकंड है interrogative sentence, interrogative sentence. तीसरा है imperative sentence. चौथा है exclamatory sentence, excla exclamatory sentence, exclamatory sentence, exclamatory sentence. अर्थात एक sentence, एक पिता के चार पुत्र, पहले पुत्र का नाम है असर्टिव, दूसरे का नाम है interrogative, तीसरे का नाम है imperative और चौथे का नाम है exclamatory. तो assertive sentence किसे कहते हैं या साधारण वाक्य किसे कहते हैं या interrogative sentence किसे कहते हैं, imperative sentence किसे कहते हैं, exclamatory sentence किसे कहते हैं। आइए हम एक एक करके सीखेंगे। सबसे पहले जानेंगे कि assertive sentence किसे कहते हैं। assertive sentence का एग्जाम्पल देखेंगे, किस प्रकार से हम समझेंगे यह sentence असर्टिव है या यह sentence interrogative है। तो सबसे पहले हम लोग सीखेंगे कि assertive sentence क्या होता है या डिक्लामेटरी sentence या डिक्लामेटिव sentence क्या होता है। तो assertive sentence या साधारण वाक्य, सिंपल sentence या assertive sentence या declarative sentence.
साधारण वाक्य, जैसे एग्जाम्पल आपने कहा, अगर किसी भी बच्चे को देखा जाए वो नॉर्मल हो, लोग कहते नहीं बहुत सीधा साधा, बहुत साधारण है, ना किसी से ज़्यादा बोलता है, ना सीधे अपने काम से काम मतलब रखता है, वही सेम प्रकार से होता है साधारण वाक्य। अगर जब तक हम किसी भी टॉपिक को अपने जीवन में उतार करके नहीं सीखेंगे तब तक वो टॉपिक समझ में नहीं आएगी। अगर हम बात करें साधारण वाक्य या assertive sentence के बारे में, assertive sentence वह sentence होता है जिसमें किसी भी व्यक्ति, वस्तु अथवा घटना का जो संबंध होता है वह संबंध एक प्रकार से कैसा होता है, सिंपल होता है या साधारण होता है, उसे हम assertive sentence कहते हैं। assertive sentence वह sentence होता है जिसमें किसी भी व्यक्ति, वस्तु का जो संबंध होता है, वह घटना का जो संबंध होता है, वह संबंध कैसा होता है, साधारण होता है, उसे हम कहते हैं assertive sentence. assertive sentence वह sentence होता है जिसमें किसी व्यक्ति, वस्तु अथवा घटना का जो संबंध होता है वह साधारण होता है, ऐसे sentence को हम assertive sentence कहते हैं। assertive sentence वह sentence होता है जिसमें किसी व्यक्ति, वस्तु अथवा घटना का संबंध साधारण होता है, उसे हम assertive sentence कहते हैं। अर्थात साधारण वाक्य वह वाक्य होता है जिसमें किसी भी बात में बात का जो संबंध होता है वो साधारण तरीके से होता है, न वह प्रश्न के रूप में होता है, न वह क्वेश्चन के रूप में होता है, न वह संबोधन के रूप में होता है, न आदेश के रूप में होता है। ऐसे वाक्य को हम assertive sentence कहते हैं। Assertive sentence is a word which is it is defined a simple statement that is called assertive sentence. Assertive sentence वह sentence होता है जिसमें किसी व्यक्ति, वस्तु अथवा घटना का संबंध साधारण होता है, उसे हम assertive sentence कहते हैं। assertive sentence की यदि हम एग्जाम्पल की बात करें तो हम कहेंगे कि India is a great country, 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 India is a great country. India का मतलब भारत, इसका मतलब है, ए का मतलब एक, ग्रेट का मतलब महान, कंट्री का मतलब देश। भारत एक महान देश है। इसमें जो बताया गया है भारत के बारे में, वह क्या बताया गया कि जो भारत है कैसा देश है, महान देश है, इसलिए यह sentence assertive sentence है। assertive sentence की एक और पहचान होता है, उसमें सिर्फ सब्जेक्ट होता है, वर्ब होता है और ऑब्जेक्ट होता है।
ये assertive sentence की पहचान है। इसमें सब्जेक्ट होता है, वर्ब होता और ऑब्जेक्ट होता है। आइए हम देखते हैं। इंडिया यहाँ पर एक सब्जेक्ट है, ये नाउन का काम करता है, इसलिए क्या है, सब्जेक्ट है। इज यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब है, ए ग्रेट कंट्री यहाँ पर ऑब्जेक्ट है। तो हमने देखा जो ये स्ट्रक्चर बनाया हम लोगों ने कि India is a great country, subject verb object, अगर इस पे फॉलो हो रहा है हम कैसे पहचानेंगे यह sentence असर्टिव है या interrogative है। तो आइए हम लोग पहचानना सीखते सीखेंगे कि यह sentence कैसा है, साधारण sentence है या interrogative sentence है या imperative sentence है या exclamatory sentence है। तो सिंपल sentence में हम जब जानेंगे इसी स्ट्रक्चर के बेस पे हम सेट करेंगे। अगर ये स्ट्रक्चर उस sentence में फॉलो होता है तो वह sentence हमारा सिंपल sentence होगा या assertive sentence होगा, अन्यथा अलग sentence होगा। हमने कहा India India is a great country, India is a great country, India is a great country. यहाँ पर हमने कहा कि स्ट्रक्चर है, अगर ये स्ट्रक्चर फॉलो हो रहा है, स्ट्रक्चर क्या है, स्ट्रक्चर है पहले सब्जेक्ट होना चाहिए, उसके बाद क्या होना चाहिए, वर्ब होना चाहिए, उसके बाद ऑब्जेक्ट होना चाहिए। अगर ये तीनों फॉलो हो रहा है तो वही sentence क्या होता है, assertive sentence होता है। क्या होता है, assertive sentence होता है। आइए हम देखते हैं क्या ये फार्मूला इस पे लागू होता है कि नहीं लागू होता है। तो इंडिया एक नाउन है, अगर एक नाउन है तो नाउन जब भी होता है वो सब्जेक्ट का काम करता है। किसका काम करता है, सब्जेक्ट का काम करता है। Is is यहाँ पर क्या है, हेल्पिंग वर्ब है। क्या है, हेल्पिंग वर्ब है। एक ग्रेट कंट्री यहाँ पर क्या है, ऑब्जेक्ट है। क्या है, ऑब्जेक्ट है। इसलिए हमने देखा जो लिखा गया कि India is a great country, यहाँ पर इंडिया सब्जेक्ट का काम कर रहा है, is helping verb का काम कर रहा है, ए ग्रेट कंट्री यहाँ पर ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है। इससे यह स्पष्ट होता है यहाँ पर लिखा गया जो sentence है वह assertive sentence है। कैसा sentence है, assertive sentence है। इंडिया इंडिया is है ए एक ग्रेट महान कंट्री देश, भारत एक महान देश है। कैसे हम इसका अर्थ निकालते हैं, देखिए इंडिया भारत, ए एक ग्रेट महान कंट्री देश, इज है, भारत एक महान देश है। अर्थात अगर किसी भी sentence में सब्जेक्ट, हेल्पिंग वर्ब और ऑब्जेक्ट लिखा गया हो, डायरेक्ट हम इस जान जाएंगे sentence कैसा sentence है, assertive sentence है या declarative sentence है। क्लियर? इसका एक बार आप स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। अगर हम दूसरा एग्जाम्पल समझना चाहें, दूसरा एग्जाम्पल यदि हम समझना चाहें, अगर हम दूसरा एग्जाम्पल समझना चाहें तो लिखेंगे he is a noble man, he is a noble man, he is a noble man, he is a noble man. यहाँ पर हम देखेंगे ही एक सब्जेक्ट है, क्या है, ही एक सब्जेक्ट है, इज यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब है, ए मैन यहाँ पर ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है। अगर ये स्ट्रक्चर फॉलो होगा तो हम जानेंगे कि यह sentence कैसा sentence है, assertive sentence है। He is a noble man. तो he is a noble man कैसा sentence है, ये कैसा sentence, assertive sentence है या DECLARATIVE sentence है, क्योंकि इसमें सब्जेक्ट है, वर्ब है, उसके बाद ऑब्जेक्ट है। तो ऐसे हम पहचान करेंगे यह sentence कैसा sentence है, assertive sentence है। आइए नेक्स्ट हम sentence के बारे में बात करेंगे। हम देखेंगे interrogative sentence क्या है, interrogative sentence क्या होता है। आइए हम लोग जानते हैं कि interrogative sentence क्या है। अगर हम नॉर्मल बोलचाल की भाषा में पूछें, लोग पूछते हैं तुम कहाँ गए थे, तुम क्या खा रहे थे, तुम क्या पढ़ रहे थे, क्या हुआ, तुम कहाँ गई थी, तुम कहाँ बात कर रही थी फोन से। आए वे वाक्य जिसके द्वारा प्रश्न पूछने का भाव प्रकट होता है, ऐसे वाक्य जिसके द्वारा क्यों, कहाँ, कैसे, किस लिए, किससे किससे बात की तुमने, ऐसे जहाँ पर भाव प्रकट होता है, ऐसे वाक्य को interrogative sentence कहा जाता है। interrogative sentence वह sentence होता है जिसमें प्रश्न पूछने की भावना उत्पन्न होती है या जिसके द्वारा प्रश्न पूछा जाता है, ऐसे वाक्य को interrogative कहते हैं। कहाँ गए थे तुम, किसके साथ गए थे, क्या खाए हो आज, ये सब बातें जहाँ पर होती हैं। क्या नाम, अधिकतर लोग जाते हैं क्या नाम है आपका, ऐसे लोग पूछ लिया करते हैं। तो interrogative का एक पहचान और है, इस sentence के लास्ट में एक ऐसे interrogative का मार्क बना रहता है। हम ऐसे भी पहचान ये कैसा sentence है, interrogative sentence. वह वाक्य जिसके द्वारा प्रश्न पूछे जाते हैं, वे वाक्य जिसके द्वारा प्रश्न पूछे जाते हैं, ऐसे वाक्य को interrogative sentence कहते हैं। जैसे what is your name, what is your name, what is your name, आपका क्या नाम है। What is your name, ये जो डब्ल्यू एच वर्ड लिखा गया है यही हमारा क्या है, interrogative वर्ड है। यही क्या है, interrogative वर्ड है।
यहाँ पर एक क्वेश्चन मार्क लगा है। सबसे देखिए sentence में अगर पहचानने में जो सबसे सरल sentence है वही interrogative sentence. जिस sentence के लास्ट में आप देखेंगे अगर एक्सक्लेमेशन का यहाँ पर सॉरी क्वेश्चन मार्क का जो सिंबल दिख रहा है तो आप तुरंत जान जाएंगे sentence कैसा है, interrogative sentence है। interrogative sentence वह sentence होता है जिसके द्वारा प्रश्न पूछा जाता है, ऐसे sentence को हम interrogative sentence कहते हैं। A sentence which is defined a question that is called of interrogative sentence. A sentence which is defined question that is called of interrogative sentence. Interrogative sentence वह sentence होता है जिसके द्वारा प्रश्न पूछा जाता है, ऐसे वाक्य को हम प्रश्नवाचक वाक्य कहते हैं या ऐसे वाक्य को हम interrogative sentence कहते हैं। एग्जाम्पल में जैसे हमने देखा कैसे हम पहचानेंगे कि यह assertive sentence है या interrogative sentence है। हमने कहा सबसे पहले बात यहाँ एक चेक करेंगे, बहुत चंद मिनट में हम आंसर दे सकते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन के सॉरी sentence के लास्ट में देखेंगे, अगर यहाँ पर सिंबल दिख जाए तुरंत हम जान जाएंगे यह sentence कैसा sentence है, interrogative sentence. अगर ऐसे भी ना मिले तो एक फार्मूला लगाइएगा, जो फार्मूला कभी गलत नहीं हो सकता। सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब लिखा होगा, हेल्पिंग वर्ब के बाद सब्जेक्ट लिखा होगा, उसके बाद मेन वर्ब, उसके बाद ऑब्जेक्ट। अगर ये फार्मूला आपको मिल जाता है लास्ट में क्वेश्चन वर्ब, अगर ये फार्मूला काम नहीं करेगी, जहां पर ये दवा काम नहीं करेगी, ये वाले रामबाण दवा काम करेगी, जहां सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब मिलेगा, उसके बाद आपको सब्जेक्ट मिलेगा, उसके बाद मेन वर्ब मिलेगा, उसके बाद ऑब्जेक्ट मिलेगा। चलिए आ रही है मैच कराते हैं। अगर ये नेक्स्ट एग्जाम्पल देखेंगे कि यह sentence क्या interrogative sentence है या नहीं है। अगर हम एग्जाम्पल लिखें, is he a dependable man, is he is he a dependable man, is he a dependable dependable man, last में क्वेश्चन मार्क। देखिए ऐसे ही पता चल गया, पहले बात तो लास्ट में क्वेश्चन लगा है, ये interrogative sentence. अगर interrogative sentence बनाने के लिए कहा जाए, दो प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इस छांटिए किसमें से interrogative sentence कौन सा है, या दूसरा interrogative sentence बनाइए। दो प्रकार से क्वेश्चन sentence से पूछे जाते हैं। पहला क्या पूछा जा सकता है, पहला पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन interrogative sentence है। तो हमने बताया कि पहचान उसका लास्ट में अगर interrogative सिंबल होगा तो आप तुरंत बता दीजिए कि interrogative sentence है। अगर दूसरा टाइप ऐसे पूछ सकता है, दूसरा टाइप आपसे पूछ सकता है कि interrogative sentence को चेंज करिए, assertive sentence को interrogative sentence में चेंज करिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हेल्पिंग वर्ब लिखेंगे, उसके बाद क्या लिखेंगे, ऑब्जेक्ट लिखेंगे, उसके बाद क्या लिखेंगे, मेन वर्ब लिखेंगे, उसके बाद क्या लिखेंगे, ऑब्जेक्ट। यहाँ पर देखिए अगर ये interrogative होगा तो ये मैच खाएगा। सबसे पहले क्या लिखा गया है, हेल्पिंग वर्ब, तो यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब देखिए इज लिखा गया। उसके बाद क्या लिखा गया, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट लिखा गया है। इसमें मेन वर्ब क्या है, है, देखिए यहाँ पर डिपेंडेबल। इसके बाद क्या लिखा गया है, मैन, है ना। ये फार्मूला अगर इस पे सेट होता है तो ये sentence interrogative sentence माना जाएगा, अन्यथा interrogative sentence नहीं माना। कहा जाता है कि जो डूबेगा इंग्लिश की मस्ती में चार चांद लगेंगे उसकी हस्ती में, जो डूबेगा इंग्लिश की मस्ती में चार चांद लगेंगे उसकी हस्ती में। आइए खूब मन से तन से आप पढ़िए और अपने सपनों को साकार करिए। आपकी बार पीईटी में जितना पाँच नंबर में पाँच नंबर आपको लाना है, इंग्लिश में एक नंबर छूटना नहीं चाहिए। अगर एक नंबर छूटेंगे एक लाख लड़कों से पीछे चले जाएंगे। हमें एक एक नंबर को ध्यान में रख करके इस टॉपिक को कवर करना है। और sentence के अगर क्वेश्चन पूछे जाए एग्जाम में तो ऐसा ना हो कोई भी बच्चा या बच्ची उस sentence को मिस करके आए कि हम ये नहीं पढ़े थे। हमने कहा कि interrogative sentence वह sentence होता है जिसके द्वारा प्रश्न पूछने का भाव प्रकट होता है, ऐसे sentence को interrogative sentence कहते हैं। हमने कहा कि इससे दो प्रकार से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। पहला क्वेश्चन कि interrogative sentence को पहचान करिए कौन सा interrogative sentence है। दूसरा, interrogative बनाइए। दो तरीके से क्वेश्चन sentence के माध्यम से पूछे जाते हैं। तो आप ये रामबाण, ये दवा को याद रखिएगा, इस फार्मूले को याद रखिएगा। लोग मैथ में फार्मूला बताते हैं लेकिन हम इंग्लिश के में फार्मूला बता रहे हैं। अगर ये फार्मूला आप मैच करते हैं, अगर ये फार्मूला काम कर जाता है तो ये sentence interrogative sentence है, अन्यथा नहीं है। एक हमने बताया था कि ट्रिकी मेथड से डायरेक्ट आप चुटकियों में आंसर मारेंगे, जहां पर लोग ढूंढने का प्रयास करेंगे ये है कि नहीं है। डायरेक्ट आप लास्ट में देखिए, अगर interrogative का सिंबल लगा है तो आप तुरंत मारिए sentence कैसा sentence है, interrogative sentence है। नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे कि imperative sentence क्या होता है। अगर हम imperative sentence की बात करें, imperative sentence वह sentence होता है जहां पर आदेश की बात होती है। हम लोग देखेंगे imperative sentence. Imperative sentence वह sentence होते हैं जिसके द्वारा आज्ञा या प्रार्थना का भाव प्रकट होता है। imperative sentence वह sentence होता है जिसके द्वारा आज्ञा या प्रार्थना का भाव प्रकट होता है। ऐसे sentence को हम imperative sentence कहते हैं। अगर आपसे कहें please give me a glass of water, please give me a glass of water, यहाँ पर देखिए एक प्रकार से जब प्लीज शब्द लग जाता है किसी से रिक्वेस्ट किया जाता है, है ना। क्या किया जाता है रिक्वेस्ट, हे भगवान वह बच जाए, है ना। हम लोग प्रार्थना करते हैं, प्रेज करते हैं। तो interrogative वह sentence होता है जिसके द्वारा क्या किया जाता है, आज्ञा या प्रार्थना किया जाता है। ऐसे sentence को हम imperative sentence कहते हैं। imperative sentence वह sentence होता है जिसके द्वारा क्या किया जाता है, आदेश किया जाता है या प्रार्थना किया जाता है। जैसे हम कहें open the door, open the door, दरवाजा खोलो, ये एक आदेश है। जब किसी sentence को पढ़ने के बाद ओपन मतलब खोलना, the door मतलब दरवाजा, है ना, कम here इधर आओ, इस sentence को जब हम पढ़ते हैं मुझे ये लगता है कि ओपन the door, दरवाजा खोलने के लिए मुझे कोई कह रहा है। जब दरवाजा खोलने के लिए मुझे कोई कह रहा है, इसका मतलब यह है कि मुझे आदेशित कर रहा है। तो imperative sentence वह sentence होता है जिसमें किसी कार्य को करने के लिए आदेश दिया जाता है, है ना। जैसे हम आपको कहें कि कल जो है आप एक एक लेसन तैयार करके आइएगा, या हम कह दें कल लेटर आपसे डिफिनीशन पूछेंगे, हम वर्ड की कल आपसे डिफिनीशन पूछेंगे, तब ये जो होता है ये आदेश होता है। क्या होता है? आदेश होता है। तो कहते हैं भगवान वह बच जाए, है ना, प्रार्थना करते हैं भगवान करें कि आप पास हो जाओ। क्या करें? भगवान करें कि आप पास हो जाएं। जब कहीं पर ऐसी बातें आती हैं जहां पर प्रार्थना की जाती हो या आर्डर आदेश दिया जाता हो या आज्ञा किया जाता है, जैसे अगर कहा मे आई कम इन सर, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, ये आज्ञा की यहाँ परमिशन की बात होती है, तो ऐसे वाक्यों को हम क्या कहते हैं? imperative sentence. जैसे ओपन the door, दरवाजा खोलो, कम here, इधर आओ, सिट डाउन, बैठ जाओ, ये आदेशित चीजें हैं। सिट डाउन, स्टैंड अप, है ना, जहां पर ये सब भावनाएं आती हैं, ये imperative sentence वह sentence होता है जिसके द्वारा आदेश या प्रार्थना किया जाता है, भगवान आज वो सही सही घर वापस लौटे। यहाँ पर प्रार्थना किया जा रहा है ईश्वर के द्वारा, ये लोग के द्वारा ईश्वर के उस व्यक्ति के प्रति प्रार्थना किया जा रहा है, भगवान आज वो सही सलामत घर लौटा है, तो यहाँ पर क्या होगा? imperative sentence होगा। नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे exclamatory sentence या विस्मय बोधक वाक्य, या क्या? विस्मय बोधक वाक्य, exclamatory sentence, E X E X C L A exclamatory sentence. इसे हम विस्मयादिबोधक या विस्मय सूचक वाक्य कहते हैं, विस्मय सूचक वाक्य कहते हैं। Exclamatory sentence लास्ट sentence है, इसे हम exclamatory sentence कहते हैं। exclamatory sentence वह sentence होता है जिसके द्वारा सुख दुख आश्चर्य, सुख दुख आश्चर्य, दया या क्रोध की भावना उत्पन्न होती है। जिसके द्वारा सुख दुख क्रोध दया की भावना जो होती उत्पन्न होती है, ऐसे वाक्य को हम बोलते हैं विस्मय सूचक। जैसे एग्जाम्पल में, अरे वह मर गया, भगवान करे तुम असफल हो जाओ। श्राप जहां पर दिया जाए, भगवान करे तुम असफल हो जाओ, भगवान करे तुम दिन दुगना रात चौगुना उन्नत करो। अरे वह मर गया, अरे राम रे वो मर गए। ऐसे जहां पर भाव उत्पन्न होते हैं, ऐसे वाक्यों को हम क्या कहते हैं, exclamatory कहते हैं। Hurrah, India won the match. जहां पर हर्ष, उल्लास, विषाद, शोक, दुख, करुणा, वेदना, ये इन सब का जहां पर इन सब शब्दों का भाव उत्पन्न होता है, ऐसे वाक्यों को हम exclamatory sentence कहते हैं। इसका एक पहचान होता है exclamatory sentence का। यहाँ पर एक कड़ी लाइन के बाद नीचे बिंदी टाइप का ये सिंबल है। अगर ये पर किसी भी sentence में लगा है तो हम पहचान जाएंगे कि वह क्या है, exclamatory sentence है। अरे उसकी फसल बर्बाद हो गई, अरे मैं बर्बाद हो गया। ये sentence, ये मन में जहां पर भावना आती है, exclamatory sentence is always denoted exclamation, that is called of exclamatory. Exclamatory sentence is always denoted exclamation, that is called of exclamatory sentence. Exclamatory sentence वह sentence होते हैं जिसके द्वारा करुणा, वेदना, हर्ष, उल्लास, क्रोध, दया इत्यादि का भाव प्रकट होता है। ऐसे वाक्य को हम exclamatory sentence कहते हैं। जैसे अलास, अरे alas, A L A S, alas, exclamation का symbol, I am ruined, I am ruined, alas, अरे मैं बर्बाद हो गया। ये है एक प्रकार से hurrah, hurrah, हा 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 हा, I won the match, I won the match, I won the match, hurrah, हा हा हा, I won the match. ये सब जहां पर होता है, ऐसे जहां पर हर्ष, दुख, सुख, क्रोध, वेदना, उत्पीड़ना, विषाद आदि का भाव प्रकट होता है, ऐसे वाक्यों को हम exclamatory sentence कहते हैं। कैसे पहचानेंगे कि यह exclamatory sentence है? जहां पर ये एक्सक्लेमेशन सिंबल मिलेगा उसी को देख करके आप पहचान जाएंगे कि यह क्या है, exclamatory sentence है। तो आज के लिए बस इतना है। चलिए कहेंगे जो डूबेगा इंग्लिश की मस्ती में, चार चांद लगेंगे उसकी हस्ती में। जो डूबेगा इंग्लिश की मस्ती में, चार चांद लगेंगे उसकी हस्ती में। जय हिंद, जय भारत।